नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने study channel JP online education पर। जैसा कि आप सभी को मालूम है, एक जुलाई से Bharatiya Nyaya Sanhita सहित तीन नए कानून जो है भारत में लागू किए गए हैं और इनके बारे में हम जो है आज पढ़ेंगे। सबसे पहले हम Bharatiya Nyaya Sanhita के बारे में पढ़ने वाले हैं। नए अधिनियम में क्या-क्या बदलाव हुए हैं जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक शेयर और प्रमोट भी जोर से कर दीजिएगा। तो देर न करते शुरू करते हैं आज का वीडियो। Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 तीन नए आपराधिक कानून बने हैं, जिसमें Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023 1 जुलाई 2024 से लागू होंगे। भारत सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ नियमित बैठकें की हैं और वे नए आपराधिक कानूनों को लागू करने के लिए प्रौद्योगिकी, क्षमता निर्माण और जागरूकता पैदा करने के मामले में पूरी तरह तैयार हैं। बात करेंगे Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 क्या है, तो Bharatiya Nyaya Sanhita यानी कि BNS भारत गणराज्य में आधिकारिक दंड संहिता है। यह दिसंबर 2023 में संसद द्वारा पारित होने के बाद 1 जुलाई 2024 को भारतीय दंड संहिता यानी कि IPC को बदलने के लिए लागू हुई है, जो ब्रिटिश भारत के समय से चली आ रही है। Bharatiya Nyaya Sanhita 2023 में शामिल अपराध Bharatiya Nyaya Sanhita में 20 नए अपराध जोड़े गए हैं और निरस्त IPC के 19 प्रावधानों को हटा दिया गया है। भारतीय दंड संहिता में 511 धाराएं थीं, लेकिन Bharatiya Nyaya Sanhita में मात्र 318 धाराएं ही रह गई हैं। संशोधन के जरिए इसमें 20 नए अपराध शामिल किए गए हैं, तो 33 अपराधों में जो है सजा की अवधि बढ़ाई गई है। तिरासी अपराधों में जुर्माने की रकम भी बढ़ाई गई है और 23 अपराधों में अनिवार्य न्यूनतम सजा का प्रावधान किया गया है, जबकि 6 अपराधों में सामुदायिक सेवा की सजा का भी प्रावधान किया गया है। बात करेंगे अहम धाराओं में बदलाव की, तो धारा 124 में बदलाव हुआ है। IPC की धारा 124 राजद्रोह से जुड़े मामलों में सजा का प्रावधान रखती थी। नए कानूनों के तहत राजद्रोह को एक नया शब्द देशद्रोह मिला है, यानी ब्रिटिश काल के शब्द को हटा दिया गया है। और Bharatiya Nyaya Sanhita में अध्याय 7 में राज्य के विरुद्ध अपराधों की श्रेणी में देशद्रोह को रखा गया है। धारा 144, IPC की धारा 144 घातक हथियार से लैस होकर गैरकानूनी सभा में शामिल होना के बारे में थी। इस धारा को Bharatiya Nyaya Sanhita के अध्याय 11 में सार्वजनिक शांति के विरुद्ध अपराध की श्रेणी में रखा गया है। अब Bharatiya Nyaya Sanhita की धारा एक सौ सतासी गैरकानूनी सभा के बारे में है।
धारा 302 पहले किसी की हत्या करने वाले धारा 302 के तहत आरोपी बनाए जाते थे। हालाँकि अब ऐसे अपराधियों को धारा 101 के तहत सजा मिलेगी। नए कानून के अनुसार हत्या की धारा को अध्याय 6 में मानव शरीर को प्रभावित करने वाले अपराध माने जाएँगे। धारा 307 में क्या चेंज हुए देखते हैं। धारा 307 नए कानून के अस्तित्व में आने से पहले हत्या करने के प्रयास में दोषी को IPC की धारा 307 के तहत सजा मिलती थी। अब ऐसे दोषियों को Bharatiya Nyaya Sanhita की धारा 109 के तहत सजा सुनाई जाएगी। इस धारा को भी अध्याय 6 में रखा गया है। धारा 376 दुष्कर्म से जुड़े अपराध में सजा को पहले IPC यानी कि Indian Penal Code की धारा 376 में परिभाषित किया गया था। Bharatiya Nyaya Sanhita में इसे अध्याय 5 में महिलाओं और बच्चों के विरुद्ध अपराध की श्रेणी में जगह दी गई है। नए कानून में दुष्कर्म से जुड़े अपराध में सजा की धारा तिरसठ में परिभाषित किया गया है। वहीं सामूहिक दुष्कर्म को IPC की धारा तीन सौ छिहत्तर डी को नए कानून में धारा 70 में जो है शामिल कर लिया गया है। बात करते हैं धारा 399 की। पहले मानहानि के मामले में IPC की धारा 399 इस्तेमाल की जाती थी। नए कानून में अध्याय 19 के तहत आपराधिक धमकी, अपमान, मानहानि आदि में इसे जगह दी गई है। मानहानि को Bharatiya Nyaya Sanhita की धारा 356 में रखा गया है। बात करते हैं अंतिम चेंज की, तो यह धारा 420 में हुआ है। Bharatiya Nyaya Sanhita में धोखाधड़ी या ठगी का अपराध 420 में नहीं, अब धारा 316 के तहत आएगा। इस धारा को Bharatiya Nyaya Sanhita में अध्याय 17 में संपत्ति की चोरी के विरुद्ध अपराधों की श्रेणी में रखा गया है। दोस्तों, ये थे हमारे कुछ मेजर चेंज जो भारतीय दंड संहिता से Bharatiya Nyaya Sanhita में बदले गए हैं। आशा है वीडियो आपको अच्छी लगी।